हेलो व्यूअर्स, सब्सक्राइब करें इस चैनल Teach extra को और क्लिक करें इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले।
हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं गौरव वर्मा स्वागत करता हूं आप सबों का एक बार फिर से आपके इस चैनल Teach extra पे। आज का अपना टॉपिक कल से रिलेटेड है। कल हमने पढ़ा था C D P child development and pedagogy, उसी का ये टॉपिक पार्ट टू है। तो जो भी आज मुझे पहली बार इस चैनल पे देख रहे हैं, सबसे पहले वीडियो के लास्ट तक बने रहें और उन्हें यूजफुल लगे तो फिर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि उनको हमारी सारी रेगुलर अपडेट मिलती रहे। जैसा कि कल के टॉपिक में मैंने आप लोगों को बताया था कि child development and pedagogy में क्या क्या पढ़ना है, उसमें मैंने तीन सेक्शन बताया था। उन सारे लेक्चरों का, उन जितना मैंने टॉपिक बताया था उसका मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहां से प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। तो आते हैं अपने आज के लेक्चर पे। मैंने कल आपको child development and pedagogy में सब कुछ का कितना सेक्शन क्या पढ़ना है और कैसे कैसे पढ़ना है वो बताया था। कल मैंने लास्ट आपको बताया था मानव विकास की अवस्थाएं, उसमें मैंने आपको चार अवस्थाएं बताया था, शैशवावस्था, balayavstha, किशोरावस्था एंड वयस्कावस्था। तो आज का अपना जो टॉपिक है सो है शैशवावस्था के ऊपर। देखिए, मैंने अवस्थाओं को अलग अलग करके आपको मैं बताऊंगा और इसके साथ जो भी क्वेश्चन भी राइज होगा सो भी बताऊंगा। तो बस आप इसे गौर से समझिए, सुनिए और जितना भी इस पे वस्तुनिष्ठ प्रश्न बनेगा बस आप इस लेक्चर को देखिएगा, आप वो खुद क्लियर कर लीजिएगा। और आपको मन करे तो लास्ट में आप इसका नोट भी बनाते चलिए, और आपको आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स कीजिए, मैं आपको नोट भी प्रोवाइड करवा दूंगा। चलिए तो देखते हैं शैशवावस्था। शैशवावस्था जो होता है सो जन्म से लेके छह वर्ष का जो अवस्था होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, शैशवावस्था। तो इसका कुछ विशेषताएं होती है। हम लोग को मेनली चारों अवस्था का विशेषताएं और शिक्षा में उसका क्या स्वरूप है, हर अवस्था का किस तरह से शिक्षा में उसका स्वरूप है, बस यही पढ़ना है और उसी पे हमारा क्वेश्चन होता है। उस पर बहुत सारे मनोवैज्ञानिक ने अपना अपना बात बताया है, अपना अपना कुछ परिभाषा दिए हैं, कुछ अपना एक्सप्लेन किए हैं, तो उनके बारे में भी जानना जरूरी होता है। तो आते हैं इसके विशेषताओं की तरफ। तो शैशवावस्था का जो पहला है वो क्या है, ये मानव विकास की दूसरी अवस्था है। शैशवावस्था जो होता है, जिस समय कोई शिशु जन्म लेता है तो वो मानव विकास की दूसरी अवस्था है। पहली अवस्था जो होती है सो माँ का गर्भकाल होता है, जिसमें शरीर पूर्णतः बनता है और जो शरीर का जो विकास होता है सो शैशवावस्था में आने के बाद, मतलब जन्म होने के बाद विकास और वृद्धि दोनों होने लगती है, मगर गर्भकाल में शरीर पूर्णतः बनता है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि मानव का पहला अवस्था क्या होता है तो वो होगा गर्भकाल। दूसरा अवस्था होता है शैशवावस्था।
चलिए इसके बाद बोल रहा है प्रथम तीन वर्ष में शिशु का शारीरिक विकास काफी तीव्रता से होता है। मतलब कि जन्म के से लेकर तीन वर्ष तक किसी भी शिशु का जो शरीर का विकास होता है, भार का या लंबाई हो गया या मोटाई हो गया या बुद्धि हो गया, वो काफी तेज गति से होता है और तीन वर्ष के बाद थोड़ा वो धीमा हो जाता है। उसके बाद बोल रहा है सभी मानसिक शक्तियां कार्य करने लगती है। प्रथम तीन वर्ष तक जितनी भी मानसिक शक्तियां होती हैं वो सारा का सारा कार्य करने लगता है। आप लोगों को पता ही होगा कि हमारा सारा मस्तिष्क मेरुरज्जु के थ्रू जुटा हुआ, तो जितनी भी ग्रंथियां होती है सो शिशु के तीन वर्ष, जन्म के तीन वर्ष के अंदर में सारी ग्रंथियां खुल जाती है और सारा अपना अपना कार्य करने लगते हैं। उसके बाद बोला जिज्ञासा की प्रवृत्ति पर्याप्त मात्रा में होती है। इस इस अवस्था में बच्चों को सीखने की, कुछ जानने की, बार बार एक एक क्वेश्चन पूछने की, ऐसा क्यों, ऐसा हुआ तो क्यों हुआ। वो मान लीजिए उनको आप कोई खिलौना दीजिएगा तो उस खिलौना को वो खोलेंगे, तोड़ेंगे, उसको चारों तरफ से वो चाहेंगे कि मैं इसके बारे में जितना ज्यादा जान जाऊं। किसी बच्चे को कोई भी खिलौना दीजिए उसको पटक कर वो तोड़ देंगे, खोल देंगे, उसमें बहुत सारा क्वेश्चन राइज करेंगे, तो उसमें उनमें जिज्ञासा की प्रवृत्ति बहुत ज्यादा होती है। तो शैशवावस्था में शिशु में जिज्ञासा की प्रवृत्ति पर्याप्त मात्रा में होती है। अच्छी बुरी उचित अनुचित बातों का ज्ञान नहीं होता। बचपन के टाइम में जब हम लोग भी बच्चे थे तो हम लोग क्या कर रहे हैं, बस काम करने में मजा आना चाहिए, बस वही हम लोग को पता होता है। हम क्या अच्छा कर रहे हैं, क्या बुरा कर रहे हैं, ये काम किसके लिए सही है, किसके लिए खराब है, ये हमें कोई अंदाजा नहीं होता है। बस हम लोग को जिस काम में मजा आता है हम लोग वही काम करते हैं, जिस काम के लिए बड़े लोग मना करते हैं। देखा होगा आप लोगों ने कि जब कोई बच्चा होता है और सामने में कोई मोमबत्ती या कोई चिराग या कहीं से कुछ जलता रहता है तो वो बार बार जाएगा उसको छूने, और हम लोग उसको बार बार वहां से हटा लेते हैं। तो उसको जानने की उस इच्छा होती है अंदर से, आखिर ये है क्या। और जैसे ही उसको एक बार वो छू लेता है, उसका जैसे ही हाथ पक जाता है, बस उसके बाद से उसको आप बार बार वहां ले भी जाइएगा तो वो डरने लगेगा। तो उसकी जो इच्छा है, मतलब जो जिज्ञासा होती है बहुत ज्यादा होती है, और उसमें अच्छी बुरी की समझ नहीं होती है। उसे अगर पता हो कि ये चीज छूने से मेरा हाथ पक गया था तो कभी छूता ही नहीं। तो इसी तरह उनमें अच्छी बुरी उचित अनुचित बातों का ज्ञान नहीं होता। अगला एक मनोवैज्ञानिक है गैसल। गैसल के अनुसार बोला गया है कि बालक जो है अपने प्रथम छह वर्ष के बाद बारह वर्षों से दोगुना सीख लेता है। मतलब गैसल एक मनोवैज्ञानिक है, उन्होंने बताया है कि कोई भी शिशु अपने प्रथम छह वर्ष में आने वाले बारह वर्ष, मतलब दूसरी अवस्था जो आने वाली होती है balayavstha, उससे दोगुना सीख लेता है। मतलब जो तीव्रता होती है सीखने की काफी तेज होती है।
उसके बाद एक और मनोवैज्ञानिक हैं वेलेंटाइन, ये बोलते हैं कि इनमें रक्षा करने की प्रवृत्ति होती है। मतलब इस अवस्था में जो बच्चे होते हैं जन्म से लेकर छह वर्ष की अवस्था में, उनमें क्या होती है, रक्षा करने की प्रवृत्ति होती है। जो छह वर्ष के बच्चे होते हैं अपने इस अवस्था के अंतिम चरण में, मतलब पाँच साल या छह साल में जब वो रहते हैं, तो अपने से जो छोटे भाई हो गए, दोस्त हो गए, जो दो साल तीन साल के हो गए, उनका वो लोग रक्षा करते हैं। मतलब कि उनका वो एक तरह से उनके साथ में कुछ बुरा हो गया या फिर वो दुखी है तो उनको सद्भावना देंगे, उनके साथ में उठना बैठना हंसना खेलना सब उन लोगों को काफी अच्छा लगता है। अपने छोटे भाई बहनों का वो ख्याल भी रखते हैं। तो ये हो गई शैशवावस्था की विशेषताएं। इतने पॉइंट को बस आप माइंड में रखिए और इसके बाहर का आपको कुछ भी रखने का जरूरत नहीं है। ये मैंने बहुत ही बढ़िया बढ़िया पॉइंट निकाला है आपको लिए, और बस इतने पॉइंट को अपने माइंड में रखिए। सारा क्वेश्चन जो इसके ऊपर से एक दो क्वेश्चन बनेगा कि पहली अवस्था क्या है, या फिर गैसल ने क्या बोला है, वैलेंटाइन ने क्या बोला है, किस अवस्था में ज्यादा सीखने की जिज्ञासा होती है, तो इस तरह का क्वेश्चन बनता है। इसे आप नोट करना चाहें तो आप नोट कर सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप। शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप, तो पहला अपना इसमें बोला जा रहा है कि उचित प्रकार का वातावरण। एक बात आप लोग बताइए, जिस तरह हम लोग बच्चों का जैसा माहौल देते हैं, जिस तरह का उन्हें वातावरण देते हैं, उन पे वैसा ही असर होता है। इसीलिए इस अवस्था में जो बच्चे हैं तो उनका सबसे पहला जो होता है घर का वातावरण सही होना चाहिए। वो जो घर में अपने से बड़े जो सुनेंगे समझेंगे वो ऐसा ही कार्य करेंगे। उसके बाद जब वो स्कूल जाते हैं तो वहाँ का भी वातावरण पे ध्यान देना चाहिए। सारा वातावरण जैसा उनको मिलेगा वो ऐसा ही बनेंगे। सामाजिक भावना का विकास, इस अवस्था के बच्चों को बाहर अपने दोस्तों के साथ खेलने कूदने देना चाहिए। जितना वो बाहर खेलेंगे कूदेंगे, समाज के बीच में रहेंगे, तो उनमें सामाजिक भावना का विकास काफी ज्यादा होता है। उन्हें खेलने के लिए रोकना नहीं चाहिए। जितना ज्यादा वो खेलेंगे, जितना ज्यादा अपने वो मन का कार्य करेंगे, उतना ज्यादा उनमें अच्छा से विकास होगा। आत्म प्रदर्शन की भावना है, इस अवस्था में बच्चों को जो अभिभावक हो गए या फिर स्कूल में जो शिक्षक हो गए, उन लोगों को कुछ ऐसे कार्य करवाना चाहिए जिससे उन वो खुद से करे, तो उससे क्या होगा कि उनके अंदर में शुरुआत से ही आत्म मतलब कि सेल्फ कॉन्फिडेंस आने लगता है। होता क्या है कि बहुत सारी जगह पे आप खुद अपने आप पे ऑब्जर्व कीजिएगा कि कुछ ऐसे काम होंगे जिसमें जाने पे हम लोग को अंदर से हेजिटेशन होने लगता है। तो इसका कारण सबसे बड़ा यही है कि हम लोग इस अवस्था में हम लोग पे कोई और ध्यान नहीं देता है, तो हमारी जो हेजिटेशन है, आत्मविश्वास, वो हमारी मतलब पूरी तरह से कम हो जाती है। तो हम लोग के अंदर बहुत ज़्यादा हेजिटेशन आ जाता है। तो इस अवस्था में अगर हम लोग बच्चों पे उनके आत्म प्रदर्शन के करने की भावनाओं को काफी ज्यादा उभारते हैं तो उनका हेजिटेशन खत्म हो जाएगा। उसके बाद आ रहा है दूसरे पर निर्भर रहना। इस अवस्था के बच्चे अपने अभिभावक, अपने से बड़े या अपने शिक्षक से बहुत कुछ पूछते रहते हैं, बार बार एक ही प्रश्न पूछते हैं। तो उस दौरान अभिभावक या शिक्षक या कोई भी बड़े हैं उनको गुस्सा नहीं होना चाहिए, क्रोधित नहीं होना चाहिए। वो जो भी पूछे उसे बार बार उनका हंसकर प्यार से उन्हें समझाना चाहिए।
मानसिक क्रियाओं की तीव्रता होती है। इस अवस्था में जो बच्चे होते हैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ही अराइज करते हैं, तो जो उनकी मानसिक क्रियाएं होती है वह काफ़ी तीव्र गति पर होती है। तो इस अवस्थाएं के बच्चे के अंदर ऐसा क्यों, फिर क्यों के अंदर क्यों, फिर क्यों के अंदर क्यों, तो ऐसे ही उनकी इस अवस्था की प्रवृत्ति के कारण होती है। तो इस पर हम लोगों को कभी भी गुस्सा नहीं होना चाहिए। तो शिक्षा के स्वरूप पे भी दो मनोवैज्ञानिक ने बोला है, जिसमें क्रो एवं क्रो क्रो एवं क्रो के अनुसार पांच वर्ष का शिशु कहानी सुनने समय उससे संबंधित चित्रों को पुस्तक में देखना पसंद करता है। अगर हम लोग किसी बच्चे को कोई कहानी सुना रहे हैं, जन्म से जो इस अवस्था का जो बच्चा है, तो वो क्या चाहेगा कि जितना भी कहानी है उस कहानी को वो किसी भी तरह पुस्तक में, मतलब कि हम लोग को बचपन में बताया जाता है कि एप्पल मतलब सेब, और जब तक हम लोग बचपन में देखते नहीं सेब को तो एप्पल को ही बोलता है, तो हम लोग के माइंड में जाता है अच्छा वो सेब जो होता है खट्टा मीठा फीका वो इस तरह का होता है। तो जब तक हम बच्चों को हर एक बात को एक चित्र के अनुसार नहीं समझाएंगे तो वो लोग बराबर चाहते रहते हैं कोई भी कहानी हो तो वो चित्र के माध्यम से वो अपने पढ़ाई में खोजने लगते हैं। तो ऐसा करने से उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा विकास होती है, वो और बातों को आ, सीधा आ, मतलब उनको हम दे दे थ्योरी पढ़ने के लिए उनको समझ में नहीं आएगा, तो चित्रों के माध्यम से वो बहुत ज़्यादा समझते हैं और उनकी मानसिक विकास भी होती है। एक और मनोवैज्ञानिक है स्ट्रैंग। स्ट्रैंग के अनुसार शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखता है। स्ट्रैंग के अनुसार बोला गया है कि शिशु जो होता है सो एक अनुकरण करता है, मतलब जैसा उसके आसपास का माहौल होता है उसके ऊपर में उसके सीखने की प्रवृत्ति होती है। और शिशु का जो पढ़ाई का जो माहौल है उसे खेल कूद के इस हिसाब से, जैसे कि स्कूल में भी कुछ ऐसे कार्यक्रम कराने चाहिए बच्चों के लिए जिसमें खेल कूद की भावनाएं ज़्यादा हो, और उस खेल कूद के भावना के अंदर ही कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे उनका पढ़ाई भी डेवलप होता रहे। तो मनोवैज्ञानिक स्ट्रेंग ने कहा है कि कुछ ऐसे कार्यक्रम हम लोगों को लाना चाहिए, कुछ ऐसा पढ़ाई का एक बनाना चाहिए, मतलब क्राइटेरिया होना चाहिए जिसमें खेल कूद के अकॉर्डिंग ही सारी एजुकेशन हो। तो ये थी आज की हमारी शैशवावस्था। इसके बाद हम लोग को जो पढ़ना है balayavstha, उस पर भी हम लोग इसके बाद का वीडियो बनेगा। तो इस पे जितना भी क्वेश्चन अराइज होगा आप लोग बस इस विशेषताएं और शिक्षा का स्वरूप, इस दो बातों को ध्यान में रखिए और इसको आपको नोट करना है तो आप नोट कर सकते हैं। और मैं बार बार आपको बोलता हूं कि सबसे ज्यादा समझिए, किसी भी चीज को कहानी की तरह लेकर चलिए, तभी आप बहुत अच्छे से समझ पाइएगा। और बाद बाकी जो एक बार आपने cdp कंप्लीट कर लिया तो math, English, Hindi, E V S ये आप आराम से कर सकते हैं। तो cdp पे पहले पूरा फोकस कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ जिसमें मैं इसके नेक्स्ट अवस्थाएं के बारे में बताऊंगा। और इसमें अगर आपको कुछ कमी लगा हो या कुछ आपका क्वेश्चन हो तो आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और मिलते हैं फिर एक वीडियो के साथ। Thank you.